बुलन शेहर गैंग रेप गरफतार आरोप्यों को 14 दिन की जेल लेकिन तीन दरिंदे अभी यूपी पुलिस की पहुँच से दूर बुलन शेहर कान के आरोप्यों के खिलाब फूटा लोगों का गुस्सा एस इसपी दफ्तर के बाहर लोगों ने की नारेबासी यूपी के हातरस में पुलिस और बदमाशों की बीच एंकाउंटर एक पुलिस कद्मी और एक बदमाश सक्थ पी यम्ना नगर में होमवक्त नहीं पूरा करने पर मदर्से में बच्चे को चेन से बांग कर दी सजा आरोपी टीचर के खिलाफ शिकायत तर्च सिकंद्रबाद में जरजर इमारत का हिस्सा धराशाई हाथसे में दो लोगी मौत पांच सक्थ में यूपी के गोरकपुर में रियाल्टी चेक के दुरान दिखी पुलिस की लापरवाही थाने के अंदर और बाहर सोते देखे पिलुस वाले पुरनेशन में गर्स आस्टल में हुई हत्या कारोपी गिरफतार सिसी टीवी से पुलिस को मिला काप्तल का सुराख राख्सान में पाकिस्तान से सटे सी मावर्टी लाकों में लगाए गए सीसी टीवी कैमरे सुरक्षा के लिहाद से एहम फैसला हिमार्चों के धर्मशाला में योग सेंटर पहुंशे मुख्यमंत्री अर्वन के जवाल दस दिन तक करेंगे विपासना यूपी के रामपुर में नावारिक लर्की से बंदूख के दम पर गैंगरे वीडियो बना कर किया वाइरल दोनों आरोपी गिरफ्तार यूपी के सीतापुर में अवे संबंदों के श्रक में पती ने पत्तनीस को चार पाई से बानकर जिंदा जलाया पुलन चेहर की घटना की बाद यूपी में सजग वी पुलिस लखनों में देर आश्राप्ती कर गाड़ी चलाने वालों का काटा चलान महिला एसेसपी मंजल सेनी खुद दिखी तैनात हर्याना की यम्ना नगर में महिला चोरू का अतंक एक उदाम से माल लेकर फरार पूरी वादात सीसी तीव में कैट मर्बदेश के बैतूल में कन्या आश्रा में रहने वाले चात्राओं ने महिला ओस्तिल सुप्रेंटेंडेंडेंट पर लगाया मारपीर कारोप पुलिस में दर्ज हुई शिकार दिली के पॉष्ट इलाखे वसंकुंज में घर में 23 सार की नौकरानी की कुछकुशी से हरकम पुलिस मामले की जांच में जुटी दिली के शाहबार देरी लाखे में 4 सार की बच्ची से दुष्ट कर्म परोस में रहने वाला आरोपी गरफतार पीड़द बच्ची अस्पताल में भड़ती दिली के करावल नगर में बिजली के अंप्री की लापरवाही से यवक की गई जान घर के सामने सफाई करते वक्त पूल में करंट लगने से हुई मौत दिली में शास्त्री पार्क के पास जग प्रवेश अस्पताल की पार्किंग से डॉक्टर की कार चोड़ी सी स्टीव में कार ले जाते दिखा चोड़ बारिश दिली में खोली PWD विभाग की पूल गुबंद पूरी में 15 फीट नीचे 10 सड़क रास्ता बन बिहार के चपरा में डीजे मामले पर दो गुटों में फिर से इंसक जड़ा फाइरिंग में तीन लोग बुरी तरह से खायल जम कर हुआ पत्राब बिहार से बेतिया में मामली काहसुनी पर साथ साल के मासुन की उसके चचेरे भाइल नहीं मौत की घाट अतारा चाकू से गला रेता यूपी के सीतापुर में बच्चे की मौत पर परिजनों का आस्पताल में हंगामा डॉक्टर की गाड़ी को भी बनाया निशाना मज़देश के रतलाम में सावन के दूसरे सोंवार पर दर्दना खाथ सा मंदर में करंट लगने से एक महला की मौत आठ फ्रद्धालू खायल पुडे में पांसे जारा होटेल की पार्कियों मसरीज कार चोड़ी सी टीवी में केबिन से गाड़ी की टाबी चुरा ते दिखा चोड यूपी के फिरोजाबाद में शिवका जरबशेक करने जारे शद्धालू का ट्रक हाई टेंचन तार की चपेटना आया एक की मौत बारक हैल यूपी के जौनपुर में दो-दो बेटी होने से नराज शक्स ने पत्नी को मौत की घाट उतारा धारदार हत्यार से हत्या कर मौके से फरार हुआ लुध्यानार पंजाब नाशनल बैंक की शाखा से दिन दाढ़े 15 लाग की लूट बाइक पर सवार चार नकाप पोश बदमाशों ने लूट की घटना को दिया अंजां अम्रिसर ने 32 साल की महिला से 60 लाग की फिरोती मांगनी कारों पें दो लोग गिरफतार बेटे को अगवा कर मारने की दीथी धंकी वी करेर में सीमा पर जाली नोट और डीवीडी के साथ पकड़ा गया पाकिस्तानी नागरिक बीएसेफ ने पुलिस को सौपा यूपे बुलन शहर में पुलिस चौपी के सामने कड़ी ट्रक्ट में लगी भीशन आग दमकल की गाड़ी में मौके पर पहुंचकर आग पर पाया काबू कौकता के सौल्ट लेक्स में एक निजी अस्पताल में देंगू के दो चात्रों की मौत के बार बवाल गुसाई चात्रों ने स्कूल के बाहर किया प्रदर्शन कौकता में एक गेस्ट हाउस में तीस साल की मैला का शब मिलने से अरकम पती पलगा हत्याकारो परनाथक मैसूर में कॉर्ट परिसर में टॉयलेट में धमाकिये से अफरा तफ्री कोई जानमार का नुक्सान नहीं पफाड़ा में शही जवान बब्लू कमार काउन के घर मत्रा में अंतिम संस्कार आकरी विदाई देने लोगों की उमड़ी फीड यूपी में कॉंगोस नेता नगमा के रोच्छो में फिर से अंगामा कार करताओं नों जम कर मचाया उसपाथ मुंबाई में अभिनेता अमता बच्चन की घर में जबरन घुसने की कोशिश में एक शक्स किरफता जूहू में विगबी के घर जल्चा के अंदर पहुंच गया था रोपी 25 सार का रोपी बुलेट भवरी लाल यादव बिहार का रहने वाला पकड़े जाने पर कहा मिताफ को अपना गाना सुनाना चाहता था असम के बोर्गाई गाउं में पुलिस को बड़ी काम्यावी भादी मात्रा में हत्यार के साथ पकड़ा गया उल्फा का उगरवादी जैन के कई हिस्सों में मुस्लाधार बारिश लोगों की बढ़ी मुसीबत बिहार के सुपॉल पहुंचे ये आए माएम ने तासो दीनो वैसी बार्ट प्रभावित अलाखे में जाकर लिया हालात का जाएजा ठाने में मुस्लाधार बारिश जारी का दिखा असर मोदक सागर डाम उफान पर कोची में ट्रांस्पोर्ट विभाग में जलाई मोहिम हेलमेट पहनो पेट्रोल भराओ और सेत रहो देरादून की पास काई जगा भूसकलन से लोगों में देशच चंद सेकेंड की भीतर पहाड का एक हिस्सा तूट का सरक पगिरा किसी के घायल होने की खबर नहीं कोचल्या नदी पर पुल नहीं होने से स्कूली बच्चों की जिंदगी भी खत्रे में बच्चों को पीट पर लाप्त कर नदी पार कराते हैं अभिभावक लगतार हो रही बारिश और भूसकलन की कारण सोंवार को कई घंटे तक बन रहा खेदार ना थाए वे शधालों को भारी परिशानी वो पाल भारी बारिश की बार बड़ी जील लबालब भदभदा बांध के एक टीम गेट को ले गए असम में बार का तंडर जारी 26 जिले बार की चपेट में चिरांग में सेक्डों लोग को राहत कैम्ट में दी गई शरण यूपी के फेज़बाद में कई गाउं बार की चपेट में सानी लोगों ने प्रशासंद लगाया अंदेखी कारों मौसम खराब होने से अधूरी रह गई पाकिस्तान से आए भक्तों की केटारना त्यात्रा चार धाम की यात्रा पर आये थे 138 पाकिस्तान बार्डमेन में अधिकारियों ने चलाया अतिक्रमन अभियान एक मकान से शराग की खेब भी बराम कॉंग्रेस सध्यक सोन्या गान्री आज जेपीम के संजेक शेतर वानसी से करेंगी मिश्रंग यूपी का आगाज रोचों के जरिये कॉंग्रेस में नई जान फूखने की कोशिश गुज़राग की मुख्यमंधिया अन्दी बेन पतेल के स्तीफे पर आज बीजेपी संजे बौर करेगा आख्री फैसला अन्दी बेन ने बढ़ती उम्र का हवाला देकर सोंबार को दिया था स्तीफा गुदवात राजसबान पेश होगा जी एस्टी बिल सोमवार पुवितमन्ती जेटली की कॉंग्रस और सीपियम नेताओं से हुई मलाकात सूप्रोगन बदाविक कॉंग्रस मिली हरी जंडी विहार में शराब बंदी पर घमासान सरकार के नए विधेयक को तालिवानी बताकर एंडिये ने राजभवन तक निकाला मांच आज YSR कॉंग्रिस ने आंद्र देश में गुलाया राज जिव यापी बंद केंद्र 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 को विशेश दर्दर दर्जा दिये जाने की माँ यूपे के संभल में 11 साल की बच्ची से रेट की वारदात विरोध करने पर आरुपियों निमा की पिटाय की इमाचल में कुल्लू के एतिहासिक रगुनाद मंदर मामले में सरकार को जटका, हाई कॉर्ट लगाई या दिग्रहें पर रोग, 11 अगस को अगनी सुनवाई मर्वरेश के बैतूर में किंडरों ने पेश की अनोकी मिसाल गरीब परिवार में जन्मी बच्ची को लिया कोड़ पश्चुमगाल में के एंजियों ने शुरू किया गायों की गिंदी का काम, 12-24 परगनाज से शुरूआ कारकरम 25 सितंबर को खत्मोगा बिहार में नई शराव नीती को लेकर विपक्ष उतरा सरक पर बीजे पी कारकरताओं कर परदर्शन सराव बंदी की बीच कठिहार में नशे में धुद्ध दारोगा जी की मनमानी महिला से शेर खाने की कोशिश पर हंगामा ब्यार में शर्याव की तसकरी के लिए महलाओं का इस्तमाल एक खेव के लिए मिलते हैं पात सो रुपे नाजीपुर में स्टील कारोबारी कोमारी गोली बदमाशों ने मांगी दी पचास लाग रंगदारी गया में मिर्ट बच्चे की कवरी से जिन्दा करने के लिए तांत्रिक का ड्रामा मौके से मुर्गा और गांजा बरामत राजसान की करॉली में स्कूल की वान त्रेस साइट नहीं मिलने पर कावडियों का हंगामा चात्राओं से मारपीत कारोब मर्द देश के खरगौन में व्यापारी के घर डाका चौकिदार को बंधक बनाकर लूट पाट चारखन के लोहर दगा में स्कूल में भरा नाले का पानी शिकायत के बावजूद नहीं हो रही सुनवाई जमशेदपुर में हो रही सावाद के लोगों ने पूर्वत सीये मदुकोडा के अगवाई में निकाली पाद्यात्रा आदिवासी का दर्जा दिये जाने की मांग की माराश दिलातूर में बारिश के साथ आई खुशियां सुखा प्रभावे तलाकों में शुरूवी पानी की सप्लाए 36 गर के दुर्ग में तालाब में मिली महिला की लाश महिला की नहीं हो सकी है पहचान राजनांद गाउं में मुबाइल पर अश्नील मेसेज भेजने में मंचलिप पर पड़ा भारी पुलिस ने किया गिरफ्तार मा समन में गांजी की तसकरी में पकड़े गए पती-पत्नी बरामद हुआ दस किलो गांजा कांकेर में नकसलियों का तांडव मुख बीर होने के श्चक में ग्राम पंच की हत्या उलम्पे के लिए रियो जाने से पहले जैपुर में पर अथलीट सुन्दर गुर्जर के डोपिंग में पसानी की कोशिश का खुलासा एक जूस वाले ने खुला रास उद्दम सिंग नगर में एक परिवार में मातम भुपाल घुमने गई अथलीट का मशली के साथ सेल्फी लेने की कोशिश में बहुत नहीं ताल के एक होटल के कमरे में गुसा तेंदुआ हंगामे के बाद बातरूम की ख्रिकी से शलांकर भागा तेंदुआ पतंजली में दस दिन के शिवर के बाद बीएसेफ ने डीजीपी का नया फैसला पैस तालिस मिनट की पीटी की जगा योग करेंगे जवान यूपी के कायन फुर में चंदु अखाडे के पहलवानों निकी सिल्मान की पूजा सुल्तान फिल्म से प्रभावित अंदर आश्रती रंदाज रगत चोहान एक दिन के दोरे पर पहुंचे सवाई माधोपुर ती रंदाजी के लिए सेंटर खूलने की अपी अम्रोहा में एकता विज्यान पितरश्टी भीर जटाने ले अजब तरीका अश्लील गानों पर कराया डांस गाज़ाबाद में नाशनल आएवे 24 पर बदमाशन विवाक कुमारी गोली लूट के इरादे से हमला पंजाब के तरन तारण में एक साइज विभाग ने जब किया 5000 लीटर आलकोहॉल 14 रुपी गिरफतार अमरिस्तर में होटेल में युवा की कुद कुशीर दो दिन पहले होटेल आया था रसपनाम से अंजाब के संग्रूर में एक बजरंगी भाईजान की कोशिच से 65 साल बाद मिले भाई बहें विभाजन के वक्त पाकिस्तान में रह गई थी शरीफा रास्तान के फथे पुर्शेखावती में तीन बदमाश गिरफतार बिजनस्मेन पर की थी फाइविंग डिली मुंबाई के बीच हाई स्पीट टालगो ट्रेन का पहला ट्राल रन कुछी देर में मुंबाई सेंट्रल पहुँचेगी ट्रेन पठान कोर्ट में प्रिशास ने पेट्रोल पंप मालिकों को जारी किया फर्मान हेलबेट नहीं उने पर दुपाहिया वाहन चालकों को पेट्रोल नहीं देने के लिए के लिए काहा कुरुक्षेद के पेहुवा और पंडल का गाउं कुम्थला गाडू बना खर्याना का पहला वाइफाई गाउं नौलाग खर्शकर गाउं में वाइफाई होट स्पोट से विधा जांची में एक स्कूल के अनोखी पहल नेतरहीन चात्राओं के लिए कम्थी की बदद से शुरू किया गया कॉल सेंटर